शाम के सात बजते बजते Arjun अपनी माँ Sharda से dinner मांगने लगता है।
माँ dinner बन गया हो तो जल्दी से लगा दो, बहुत जोरों की भूख लगी है।
तभी रसोई में से झांकती हुई Sharda देवी चौंकते मिजाज से बोलती है, हे Arjun, टाइम देखा है? अभी शाम के सात बज रहे हैं और तुझे इतनी जल्दी भूख लग गई है। थोड़ा सब्र कर ले, माता रानी की जोत बाती करके dinner बना रही हूँ। कुछ देर में Sharda dinner ready करके परोसती है और Arjun माता पिता और बहन के साथ डाइनिंग टेबल पर खाना खा रहा होता है। तभी फोन पर लगातार तीन चार मैसेज आते हैं तो चिढ़ भरे मिजाज से Sharda बोलती है, अरे इस चिलगोजे को चुप करवा ले बेटा, तब से टोई टोई कर रहा है, खाने के टाइम भी सब्र नहीं, ला दे फोन मुझको दे।
ओह नो, फंस गया बेटा Arjun. स्क्रीन पर अलीना के मैसेज शो कर रहे हैं, अगर माँ ने देख लिया तो लंका लगा देंगी। आ, आ, माँ कुछ भी तो नहीं है, कंपनी के मैसेज हैं। आ, मेरा पेट भर गया।
Arjun फटाक से फोन उठाकर कमरे में चला जाता है। तभी उसके फोन पर विदेशी नंबर से वीडियो कॉल आता है, जिसमें अंग्रेजन सी लड़की जिसका नाम एलिना होता है वो बोलती है, thank God Arjun, तुमने फोन उठा लिया, कहाँ था तुम?
एलिना, वो मैं सबके साथ dinner कर रहा था।
दोनों काफी देर तक एक दूसरे से बातें करते हैं। Arjun जहां बहुत पूजा पाठ वाले घराने का लड़का था, वहीं एलिना अमेरिकन अंग्रेजन लड़की थी। लगभग एक महीने पहले दोनों की स्नैपचैट पर बात शुरू हुई और दोनों में प्यार हो गया। पर क्या Sharda देवी एक अंग्रेजन लड़की को अपनी बहू बनाने के लिए मानेगी? ऐसे ही दिन बीतते गए। एक रात जब Sharda दूध देने के लिए बेटे के कमरे में आती है तो वो हंस हंसकर एलिना से चैटिंग कर रहा था।
अरे माँ आप यहाँ?
हाँ, तुझे दूध देने आई थी, पी लेना। और ये क्या इतनी लेट तक रात रात भर उल्लू की तरह जागता रहता है? चल सो जा, सोए माता रानी की पूजा में कभी मौजूद नहीं होता।
हाँ बस सो रहा हूं ना।
बेटे का बदला बदला स्वभाव देखकर Sharda अपनी गांव वाली बहन रज्जो को फोन मिलाकर सब बताती है तो रज्जो मिर्च मसाला लगाकर उसे भड़काती है। हे Sharda जीजी, लड़के के लक्षण देखकर तो लग रहे हैं जैसे प्यार के चक्कर में पड़ गया हो। आजकल के बच्चे तो अपनी मनमानी करते हैं। मैं तो कहती हूँ लल्ला का कोई सुंदर सुशील लड़की देखकर चट मंगनी पट ब्याह करवा दो, पत्नी आएगी तो खुद जिम्मेदारी आ जाएगी। तू उचित कहती है रज्जो, मैं कल ही पंडित जी को बुलाती हूँ। अगले दिन जब Sharda बेटे के कमरे में आती है तो वहां खत पड़ा हुआ था जिसमें लिखा था, माँ मैं अमेरिका जा रहा हूँ, किसी बहुत खास काम से, लौटकर सब बताऊंगा, हो सके तो क्षमा करना, आपका बेटा Arjun, प्रणाम।
बोलो भला, ये क्या बात हुई, माँ को बिना बताए चला गया। हे माता रानी, मेरी लाज आपके हाथों में है, मेरी चौखट के अंदर कोई अंग्रेजन विदेशन नहीं आनी चाहिए। कुछ घंटे में Arjun फ्लाइट से सात समुंदर पार करके एलिना के पास पहुंच जाता है। उसके लंबे घने भूरे बाल, नीली आंखें और दूध की तरह सुंदर चेहरा देखकर Arjun देखता रह गया। Arjun, क्या हुआ? Are you okay? तुम ठीक हो?
एलिना, तुमने हिंदी बोलना कब सीखा?
जब तुम मेरी लाइफ में आए, मैं हिंदी डिक्शनरी में से पढ़ती हूँ। चलो मैं तुम्हें पूरा अमेरिका घुमाती हूँ। दोनों एक दूसरे के साथ में काफी पल बिताते हैं। Arjun एलिना से शादी करके उसे अपने साथ अपने देश, अपने घर ले आता है, जहां द्वार में खड़ी अंग्रेजन बहू को देखते ही शारदा देवी के सीने पर सांप लौट जाता है।
प्रणाम माँ, प्रणाम पिताजी।
नमस्ते मॉम डैडी। अपनी अंग्रेजन बहू के मांग में सिंदूर, गले में मंगलसूत्र और कलाई में चूड़ा देखकर बौखलाए मिजाज में शारदा उल्टा सीधा सुनाने लगती है। क्यों री अंग्रेजन, क्या रिश्ता लगता है तेरा मेरे बेटे से, जो सात समंदर पार से सौगात बनकर चली आई पीछे पीछे।
शारदा जी, ये क्या तरीका है बात करने का? हो सकता है ये हमारे Arjun के मेहमान हो और भारत में अतिथि देवो भव होता है। दरवाजे पर आए मेहमान का दर्जा भगवान के बराबर होता है।
बनवारी जी, आप तो रहने दीजिए, जिसका डर था वही हुआ। Arjun, अब तो चुप क्यों खड़ा है, जवाब दे अपनी माँ को।
माँ, एलिना मेरी धर्मपत्नी और आपकी बहू है। मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ और आपको विश्वास दिलाता हूँ, इससे अच्छी जीवन साथी आपके बेटे के लिए कोई दूसरी नहीं हो सकती थी।
तभी अपनी अंग्रेजन भाभी के गोरे चिट्टे रंग और सुंदरता के जलते हुए बहन शिप्रा आग में घी डालने का काम करती है। हाँ हाँ भाई, आपको तो ये छोटे छोटे कपड़े पहनने वाली अंग्रेजन गोरी मेम ही पसंद आई थी। शेम ऑन you भाई। तूने अपनी मर्जी कर ली तो अपनी इस माँ का फैसला भी सुन ले। Arjun, मैं इस अंग्रेजन बहू को किसी सूरत में भी नहीं अपनाऊंगी। अरे हमारे जात धर्म की तो दूर, जो हमारे भारत की नहीं, उसे क्या पता यहाँ के रीति रिवाज व्रत त्योहार का। अपनी खालिश निकाल कर शारदा कमरे में चली जाती है। एलिना दरवाजे पर ही खड़ी रह जाती है। अगले दिन से वो एक हिंदुस्तानी बहू की तरह पूरे ससुराल की सफाई, पूजा पाठ करती है और खाना बनाती है। लेकिन अब तलक भी सास के दिल में खटास भरी हुई थी। अब नवरात्रि का पावन व्रत आने वाला था, तभी शारदा कड़वाहट से कहती है, सुन मेरी अंग्रेजन बहू, कल से माता रानी के शरद नवरात्रि शुरू है, तो विधि विधान से पूजा पाठ करे, ऐसी तो तू है नहीं, तो सफाई ही कर देना। इतने में अपनी अंग्रेजन भाभी को सताने के लिए ननन शिप्रा बाल्टी भर के गोबर लाती है। ये लो मेरी गोरी गोरी दूध की चटोरी अंग्रेजन भाभी, आप पूरे घर मंदिर को इस गाय के गोबर से लीपना।
अब आएगा मजा जब मेरी अंग्रेजन भाभी एक मिनट में मना कर देगी गोबर से घर लीपने को। लेकिन पूरी श्रद्धा के साथ अंग्रेजन बहू बिना नाक मुंह बनाए गोबर से घर आंगन मंदिर लीपती है और नवरात्रि के पहले दिन बिना किसी के जगाए तड़के भोर में उठकर नहा धोकर साड़ी पहनकर आरती की थाली सजाती है और फूलों की माला गूंथते हुए अंग्रेजी भाव में भजन गुनगुनाती है। ओम जय अम्बे गौरी मया जय श्यामा गौरी, तुमको निष्ठिन सेवत मया जी को निष्ठिन सेवत हरि ब्रह्मा शिवरी। अंग्रेजन बहू के भजन से सास की नींद खुल जाती है। हे माता रानी, सात बजने वाले हैं और मैं अभी तक पलंग पर पड़ी हूँ। माता रानी का दरबार सजाना है, माला बनानी है, थाली सजानी है, प्रसाद बनाना है, सब कुछ कैसे होगा? सास जल्दी से स्नान करके मंदिर में आती है तो सारी तैयारियां हो रखी होती हैं। प्रणाम माँ जी, सारी तैयारी हो गई है, अब स्थापना कर दीजिए। मैंने भोग लगने के लिए शीरा और पंचमेवा भी तैयार कर दिया है, लेकर आती हूँ। अपनी अंग्रेजन बहू की नवरात्रि व्रत की आस्था भक्ति को देखकर सास प्रसन्न हो जाती है। दोनों मिलकर नवरात्रि की पूजा करती हैं। तभी थाली में से सिंदूर लेके सास बहू को लगाती है। हमारे हिंदुस्तान में मान्यता है कि सुहागन औरतों का सिंदूर जितना लंबा होता है, पति की उम्र भी उतनी लंबी होती है, इसलिए पूरी मांग भरा करो। अच्छा लगा तुम्हारे मन में नवरात्रि की भक्ति देखकर, सदा खुश रहो। अपनी सास के दिल में प्यार जागता देख अंग्रेजन बहू की आंखों में आंसू छलक जाते हैं। डबडबाई आंखों से माँ दुर्गा को वो धन्यवाद देती है। Thank you, thank you very much Mata Rani, सासू माँ के दिल में प्यार जगाने के लिए। इसी तरह पूरा दिन गुजर जाता है। निर्जला नवरात्रि व्रत की अंग्रेजन बहू सास, पति और ननंद को नाश्ता बनाकर परोसती है तो सास पूछती है, अरे बहू तू भी बैठकर नाश्ता कर ले। नो सासू माँ, मैंने नवरात्रि का नाइन डे वाला निर्जला व्रत रखा है। ये सुनकर ननंद शिप्रा खांसने की एक्टिंग करते हुए अंग्रेजन भाभी को रुसवा करती है। <coughs> अरे शिप्रा तू ठीक तो है? एकदम अचानक से क्या हो गया? माँ मुझे अंग्रेजन भाभी की नौ दिनों का व्रत वाली बात हजम नहीं हुई, और वैसे भी भाभी ये बिना पानी की एक बूंद पिए और खाना खाए व्रत रखना आपकी बस की बात नहीं। शाम तक पता लग जाएगा कितने पानी में हो। शिप्रा, ऐसे किसी की भक्ति का उपहास नहीं उड़ाते, समझी? पहली बार शारदा अपनी अंग्रेजन बहू के पक्ष में बोलती है। इसी तरह आठ दिन गुजर जाते हैं और नवरात्रि का नौवां दिन आ जाता है। एलिना सवेरे के तीन चार बजे से उठकर नहा धोकर प्रसाद बनाने लगती है। हे माँ अन्नपूर्णा देवी, मेरी हेल्प करना ताकि पूरी हलवा और सब अच्छे से बना पाऊं। और एक बार फिर से दिल में नौ देवियों के लिए भक्ति भरकर अंग्रेजन बहू भजन गाती है।
हाथ छोड़कर खड़ी हूँ तेरे द्वार, मेरी माँ पूरी कर दे मुरादें। एक बार मेरी माँ तेरी कंजक बैठाऊं, पूरी हलवा खिलाऊं, तेरी जोत जलाऊं, लाल चुनरी उड़ाऊं। अपनी अंग्रेजन बहू के मन में अपार भक्ति देखकर सास की आंखों से झरझर आंसू बह जाते हैं। दोनों मिलकर कंजक बिठाकर नवरात्रि व्रत संपूर्ण करती हैं और Sharda अपनी अंग्रेजन बहू को स्वीकार करती है। बहू मुझे क्षमा कर दे, तू अंग्रेजन थी इसीलिए मैंने तुझे स्वीकारा नहीं, मगर तुझ जैसी बहू पाकर मेरा जीवन सफल हुआ और मैं सातों जन्म तुझ अंग्रेजन बहू की सास बनना चाहूंगी। एलिना की आंखों में खुशी के आंसू थे। अंत में सास और अंग्रेजन बहू मिलकर माता रानी की विदाई करती हैं। वेल दोस्तों, आशा है कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। वैसे क्या आप बता सकते हैं अंग्रेजन बहू ने इस कहानी में कौन-कौन से नवरात्रि के पकवान बनाए थे?